हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। यदि आप लोग SSC GD, Delhi police के साथ साथ किसी अन्य कंपटीशन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज के इस वीडियो में हम लोग राष्ट्रीय प्रतीक एवं चिन्ह, उसके साथ साथ बजट तथा वैट तथा भारतीय भाषा का ज्ञान, इन तीन टॉपिक्स पर वीडियो कवर करने वाले हैं। इसमें आपको लगभग 40 प्लस क्वेश्चंस मिलेंगे और जो भी दिए जाएंगे 40 प्लस क्वेश्चन सारे सिलेक्टेड होंगे, तो आप लोग इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। तो आज का जो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, आधुनिक युग की मीरा के नाम से किसे जाना जाता है? तो दोस्तों आपको बता दिया जाए, हमारा जो डेली वीडियो लेक्चर आता है शाम को 6 बजे से आता है। आप लोगों ने हमारे अभी तक 1 से लेकर 12 तक वीडियो लेक्चर्स नहीं देखे हैं तो उसे जरूर देखिएगा। तो दोस्तों आधुनिक युग की मीरा के नाम से जिन्हें जाना जाता है वह आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा महादेवी वर्मा जी। आपका बिल्कुल correct answer option number B correct हो जाएगा। चलिए इसी क्रम में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है दोस्तों, आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा, बजट को किस सूची में रखा गया? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बजट को जिस सूची में रखा गया वह कौन सी सूची है? समवर्ती सूची है। याद रखिएगा कौन सी सूची? समवर्ती सूची में रखा गया है इसे, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय ध्वज के प्रारूप को संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया? तो दोस्तों यह जब अपनाया गया वह आपका था 22 जुलाई 1947 को अपनाया गया। क्वेश्चन है दोस्तों, रेल बजट को सामान्य बजट से किस समिति के सिफारिश के आधार पर अलग किया गया? तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जो है अकवर्थ समिति, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है, राष्ट्रीय ध्वज के बीच स्थित चक्र में कुल कितनी जो होती है तेलियां? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 24 तेलियां होती हैं। सभी लोग याद रखिएगा, कुछ इस तरीके से बना होता है तो इसमें 24 तेलियां टोटल बनी होती हैं। चलिए इसी क्रम में हम लोग जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसको देखते हैं। तो आप लोग फटाफट हमारे साथ साथ आंसर करते हुए जाएंगे और चैनल पर पहली बार जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत का प्रथम बजट पेश किया गया, तो दोस्तों किसके द्वारा पेश किया गया था? तो दोस्तों यह जो है पेश किया गया था आर.के. जो है शनमुखम शेट्टी ने पेश किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा फटाफट आप लोग, जिससे जब भी हम वीडियो अपलोड करेंगे तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन भी मिलती रहेगी। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों इसी क्रम में, भारत का राष्ट्रीय जो है कैलेंडर को भारत सरकार के द्वारा कब अपनाया गया? तो दोस्तों इसको जब अपनाया गया वह डेट थी आपकी ऑप्शन नंबर बी 22 मार्च 1957। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय जलीय जीवन क्या है? जलीय जीवन क्या है, सॉरी जलीय जीव क्या है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी डॉल्फिन, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है, भारत का प्रथम शास्त्रीय भाषा कौन सी है? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तमिल, बिल्कुल करेक्ट आंसर तमिल हो जाएगा। चलिए इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा फटाफट आप लोग। चलिए आंसर करते जाएंगे सभी के सभी जितने भी स्टूडेंट्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, फटाफट सारे क्वेश्चंस के आंसर करते जाएंगे। क्वेश्चन है दोस्तों, प्रथम विश्व हिंदी सम्मेलन 1975 में कहाँ पर हुआ था? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका नागपुर, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा नागपुर। चलिए इसी क्रम में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करते हैं दोस्तों, सैन वैट का संबंध किससे है? सैन वैट का संबंध जो है वह किससे है? तो दोस्तों इसका संबंध है आपका उत्पादक शुल्क से है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है, विश्व की सबसे प्राचीन लिखित भाषा किसको माना जाता है? तो दोस्तों यह जिसको माना जाता है यह सुमेरियन को माना जाता है, याद रखिएगा किसको माना जाता है? सुमेरियन, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं शामिल हैं? तो दोस्तों आठवीं अनुसूची में जो है टोटल जो भाषाएं शामिल हैं वह 22 भाषाएं शामिल हैं। क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया? तो दोस्तों सत्यमेव जयते जो लिया गया था वह जो है मुंडको उपनिषद से लिया गया था, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर जो करेक्ट हो जाएगा सी करेक्ट होगा। क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम जो है सर्वाधिक बोली जाने वाली भाषा कौन सी है? तो दोस्तों भारत में सर्वाधिक बोली जाने वाली जो भाषा है वह कौन सी है? हिंदी है। हम हिंदुस्तान के हैं तो सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा भी हिंदी हो। चलिए, आधुनिक युग का तुलसी किसे कहा जाता है? तो दोस्तों आधुनिक युग की तुलसी जो कहा जाता है वह मेरे प्यारे दोस्तों आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जो करेक्ट हो जाएगा आपका मैथिली शरण गुप्त को कहा जाता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, संस्कृत व्याकरण के जनक किसे माना जाता है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी पाणिनि को माना जाता है, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। इसी क्रम में हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करते हुए जाएंगे मेरे प्यारे दोस्तों। क्वेश्चन आप सभी का, संसार का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो दोस्तों संसार का सबसे बड़ा जो महाकाव्य है वह आपका कौन सा है? तो दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा महाभारत। आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? महाभारत। याद रखिएगा सभी लोग। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट लाइक कर दीजिएगा।
क्वेश्चन है दोस्तों, हिंदी विषय के लिए प्रथम ज्ञानपीठ पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो आप लोग फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर जरूर करें यदि आप लोगों को पता है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा आपका सुमित्रा नंदन पंत। आपका करेक्ट आंसर मेरे प्यारे दोस्तों डी आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन है सबसे अधिक दोस्तों सबसे अधिक बार बजट किसने पेश किया? तो दोस्तों सबसे अधिक बार जो बजट पेश किया गया था वह मोरारजी जो है देसाई के शासनकाल में पेश किया गया था, याद रखिएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, आप लोग इस क्वेश्चन का भी आंसर करिएगा। भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? दोस्तों भारत का शेक्सपियर जो कहा जाता है वह करेक्ट आंसर हो जाएगा कालिदास को कहा जाता है। क्वेश्चन आपका, भारत का राष्ट्रीय गान जन गण मन को संविधान सभा ने कब अपनाया? तो दोस्तों यह जो अपनाया था आपका 24 जनवरी 1950 को अपनाया गया था, याद रखिएगा। क्वेश्चन अब इस सभी का है, राष्ट्रीय गान को गाने में कितना समय लगता है? तो आप सभी को जैसा कि पता भी होगा तो आप लोग कमेंट बॉक्स में भी इसका आंसर कर सकते हो। तो जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा इसका, तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 52 सेकेंड आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय गीत को गाने में कितना समय लगता है? तो दोस्तों राष्ट्रीय गीत को गाने में जो समय लगता है हमारा वह टोटल 65 सेकंड लगता है। राष्ट्रीय जो है गीत को गाने में हमारा 65 सेकंड लगता है और 52 मिनट सेकंड जो लगता है जनगणमन को गाने में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय पशु जो है आपका वह कौन सा? फटाफट इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में भी बताइएगा, सारे क्वेश्चंस के आंसर आपको नहीं बताए जाएंगे। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, संविधान के किस अनुच्छेद में वार्षिक वित्तीय बजट का वर्णन किया गया था? तो आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर जल्दी जल्दी से कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो दोस्तों आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मेरे प्यारे दोस्तों। चलिए फटाफट आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर करते जाएंगे जो हमने बताया था। एक मिनट आगे चला गया है तो उसको पीछे लाते हैं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर ए 110। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर फटाफट आप लोग करिएगा। राष्ट्रीय गान जनगण मन में के रचयिता जो थे वह कौन थे? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा रविंद्रनाथ टैगोर, आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर करिएगा। भारत का राष्ट्रीय चिन्ह को भारत सरकार ने कब अपनाया? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 26 जनवरी 1950 को अपनाया था।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? तो दोस्तों भारत का राष्ट्रीय वृक्ष जो है वह कौन सा है? बरगद है, याद रखिएगा। इसका आंसर होगा आपका बरगद। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, महाभारत के रचयिता कौन है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा महाभारत के रचयिता जो है वह आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वेद व्यास जी हैं, याद रखिएगा सभी लोग, वेद व्यास आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है दोस्तों आप सभी का, हिंदी दिवस किस तिथि को मनाई जाती है? तो दोस्तों हिंदी दिवस जो मनाया जाता है वह आपका 14 सितंबर को मनाया जाता है, याद रखिएगा। क्या आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 14 सितंबर आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, तमिल को किस वर्ष शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया? तो दोस्तों तमिल को जिस वर्ष शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया वह वर्ष आपका कौन था? 2004 था, याद रखिएगा। कौन सा वर्ष था? 2004 वर्ष था, इसलिए इसका ऑप्शन नंबर ए करेक्ट होगा। क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में कितनी भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त है? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 6 भाषाओं को जो है भारत में शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त है, याद रखिएगा। क्वेश्चन आप सभी का, राष्ट्रगान को पहली बार 1911 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जो अधिवेशन था वह आपका कोलकाता का अधिवेशन था, याद रखिएगा। कोलकाता आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय गीत को सर्वप्रथम 1896 में कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी कोलकाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर करिएगा, राष्ट्रीय गीत वंदे जो है मातरम का प्रथम प्रकाशन किस ग्रंथ से किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी जो है उपन्यास आनंद मठ से आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन है मेरे प्यारे दोस्तों, राष्ट्रीय गान का प्रकाशन सर्वप्रथम कहाँ किया गया? तो आपका करेक्ट आंसर होगा आएगा ऑप्शन नंबर ए तत्ववर्धिनी जो है पत्रिका इससे प्रकाशित किया गया। क्वेश्चन है आप सभी का, भारत का राष्ट्रीय फूल क्या है? तो दोस्तों भारत का जो राष्ट्रीय फूल है वह आपका क्या है? कमल है, याद रखिएगा कमल आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन आप सभी का, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा option number C Bankim Chandra Chatterjee आपका करेक्ट आंसर सी होगा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत के झंडा गीत के लेखक कौन है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए जो है आपका श्यामलाल गुप्त आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। क्वेश्चन है दोस्तों, प्रथम हिंदू विधि निर्माता कौन है? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी मनु आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर मनु होगा।
हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, भारत का आइंस्टीन किसे कहा जाता है? तो दोस्तों भारत का आइंस्टीन जो कहा जाता है किसको कहा जाता है? तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा नागा अर्जुन को कहा जाता है। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने 42 क्वेश्चंस कवर किए हैं। सेट नंबर जो हमारा टेस्ट पेपर नंबर था वह 12 था। तो आप लोगों ने अभी तक 1 से लेकर 11 तक नहीं देखा तो उस वीडियो को ज़रूर जाकर देखिएगा, क्योंकि वहाँ सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरीके से कवर कराई गई है। तो आप लोग 1 से लेकर 11 तक देखना बिल्कुल ना भूलें। और डेली वीडियो हमारी शाम 6 बजे से आपको मिलती रहेगी, तो आप लोग डेली शाम 6 बजे से आप लोग वीडियो को देखते रहें। और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और एक लाइक बनता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक भी करते सभी लोग जाएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।